आज देश का गुजरात की धर्ती का एक महान संबूत हम सभी से बहुत दूर चला लिया है हम सभी के प्रिय स्रद्धे केशुवय पटेल जी उनके नीधन के समाचार मैं कलपणा ही नहीं कर सकता हूँ मैं बहुत दुखी हूँ, बहुत स्तब्ध हूँ केशुवय का जाना मेरे लिए किसी पिता तुल्ले के जाने की तरह है उनका नीधन मेरे लिए ऐसी क्षती है जो कभी पूरूरी नहीं हो पाएगी करीब 6 दसक का सार्वजेनिक जीवन और अखंड रुच से एकी लक्ष, राष्ट भक्ती, राष्ट रहीत केशुभाई एक विराठ व्यक्तित्व के धनी थे एक तरफ व्यवहार में सौम्यता और दूसरी तरफ फैसले लेने के लिए द्रड इच्छा शक्ति उनकी बहुत बड़ी खासियत थी उन्होंने अपने जीवन का प्रतिपल समाज के लिए समाज के हर वर्ग की सेवा के लिए समर्पित कर दिया था उनका हरिकारिय गुजरात के विकास के लिए रहा उनका हर फैसला प्रत्य गुजराती को ससक्त करने के लिए रहा एक बहुती साधारन किसान परिवार से उठकर निकलने वाले हमारे केश्व भाई किसान के गरीब के उन दूखों को समझते थे उनकी तकलीफों को समझते थे किसानों का कल्यान उनके लिए सर्वोपरी था विधायक रहते हुए साउसद रहते हुए मंत्री या फिर मुख्यमंत्री रहते हुए केश्व भाई ने अपनी योजनाओं में अपने फैसलों में किसानों के हितों को सर्वोच्य प्रात्विक्ता दी गाउं गरीब किसान के जीवन को आसान बनाने के लिए उन्होंने जो काम किया राष्ट भक्ती और जन भक्ती की जीण आदर्शों को लेकर वो जीवन भर चले वो पीडियों को प्रेरित करती रहेगी केश्व भाई गुजरात के रंग रंग और रग रग से परिचित थे उन्होंने जनसंग और भाजबा को गुजरात के हर क्षेत्र में पहुँचाया हर क्षेत्र में मजबूत किया बजयाद है इमर्जन्सी के दिनों में किस तरह केश्व भाई ने लोक तंत्र की रक्षा के लिए संगर्ष किया केश्व भाई ने मुझ जैसे अनेकों साधान कारे करताओं को बहुत कुछ शिखाया हमेशा मारदर्सन किया प्रधान मंतरी बनने के बाद भी मैं निरंतर उनके संपर्ग में रहा गुजराज जाने पर मुझे जब भी अवसर मिला मैं उनका आशिरवार लेने भी गया अभी कुछ सब्ता पहले ही सोमना ट्रस की वर्चुल बैटक के दोरान भी मेरी उनके साथ बहुत देर तक बातचित होई और वो बहुत प्रसन्न नजर आ रहे हैं कोरोना के इस काल में मेरी फोन पर भी उनसे कई बार बातचित होई मैं उनकी सहत के बारे में उर्चता रहता था करीब 45 साल का नीकट परीचर संगर्ठन हो संगर्ष हो व्यवस्ता का विशय हो दी हो रचना का विशय हो आज एक साथ अनेक घटनाए मेरे स्मृति पडल पर आ रही है आज भाजबा का प्रत्तेक कारकरता मेरी तरह ही बहुत दुखी है मेरी संवेदनाए के शुभाई के परिवार के साथ है संपूर्ण भाजबा परिवार के साथ है उनके सुप चिंतकों के साथ है दुख की इस गड़ी में मैं उनके परिवार के साथ निरंतर संपर्क में हूँ मैं इस्वर से प्रार्थना करता हूँ कि केशु भाई को अपने चरणों में स्थान दे उनकी आत्मा को शांती प्रदान करे ओम शांती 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 झाल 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 झाल